हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen cooking channel में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। इसके लिए मैंने यहाँ पर मूंग दाल ली है, जो कि मैंने तीन से चार घंटे पहले ही भिगो के रख दी है। ये वज़न में सौ ग्राम है और इधर मैंने सौ ग्राम सूजी ले ली है, यानी दोनों चीज़ें बराबर की। मेरे पास ये मोटी वाली सूजी है, अगर आपके पास बारीक या मोटी कोई सी भी हो, दोनों में से आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सूजी को भिगोएँगे। मैंने इसमें दो से तीन चमचे यानी पानी डाल लिया है अच्छे से। हमें इसमें दही वगैरह का यूज़ नहीं करना है। और ये नाश्ता क्या है, बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत जल्दी बन जाता है और बच्चे और बड़े के लिए यानी सभी के लिए हेल्दी है और टेस्टी भी बहुत लगता है। तो देखिए, दो चमचे मैंने पहले डाल दिए इसमें और एक चमचा और टोटल मैंने तीन चमचे इसमें पानी डाल दिया है ताकि ये अच्छे से फूल जाए, यानी जो सूजी है हमारी अच्छे से इसमें भीग जाए। तो चलिए, मैंने सूजी को साइड रख दिया है। तो अब हम पहले दाल को पीस लेते हैं, क्योंकि सूजी को हमने फूलने के लिए रख दिया है। तो तब तक हम अपनी दाल पीस लेते हैं। तो देखिए, दाल भी पीस के अच्छी हो गई है। ध्यान रखिएगा, दाल को एकदम महीन हमें बिल्कुल बारीक नहीं करना है, यानी हल्का हल्का सा, बहुत ही हल्का सा दरदरा सा रखना है हमें इसे। जैसे मोटी वाली सूजी है ना, उसी तरीके का हमें इसे रखना है। तो सूजी भी अच्छे से यहाँ पर फूल गई है, यानी अच्छे से भीग गई है। तो अब इसमें मैंने इसको दाल को डाल दिया है। अब मैं दोनों को मिक्स कर देती हूँ। इसमें हमें इसमें पानी नहीं डालना है। आपने देखा ना, मैंने दाल में बिल्कुल पानी नहीं डाला, वो फिर भी पतली हो गई है। तो देखिए, इधर मैंने धनिया पहले ही धोकर रख लिया है अच्छे से। तो चलिए धनिया कट कर लेते हैं, क्योंकि धनिए का फ्लेवर ना इस पर बहुत अच्छा आता है। आप एक बार ट्राई करोगे ना, आपका मन बार-बार बनाने को करेगा और हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार तो ज़रूर ही बना लोगे, क्योंकि नाश्ता है, हेल्दी है, टेस्टी है, बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनकर रेडी हो जाता है। तो देखिए, धनिए को मैं बिल्कुल बारीक बारीक यहाँ पर कट कर लेती हूँ, क्योंकि धनिए का सीज़न है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है धनिए में से। तो चलिए सभी को मैं यहाँ पर कट कर लेती हूँ। तो धनिया हो गया है हमारा यहाँ पर कट। तो अब धनिया काटने के बाद में हम काट लेते हैं प्याज। मैंने यहाँ पर एक बड़ी प्याज ले ली है। तो प्याज को क्या करेंगे, पहले हम अच्छे से हमने इसको छील लिया और ऐसे पहले लंबी स्लाइस से काटेंगे। आप देख पा रहे हैं जिस तरीके से मैं कट लगा रही हूँ। और फिर इसमें छोटे-छोटे पीसों में इसे हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज काटी, यहाँ पर चार हरी मिर्ची ले ली है, इनको भी मैंने छोटे-छोटे पीसों में कट किया है। आप देख पा रहे हैं ना, इसी तरीके से आप भी काट लीजिएगा। ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट नहीं डाले हैं हमने, नॉर्मल से जो घर में रहते हैं उन्हीं से हमने ये नाश्ता बनाया है। बहुत अच्छा बनता है।
जब तक कहते हैं ना एकदम मुँह में जो स्वाद आता है ना, बहुत ही अच्छा आता है इसका। आप एक बार ट्राई करोगे, आपके बच्चे बहुत पसंद करने वाले हैं और आपको भी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए मैं इसको मिला देती हूँ। और इसमें क्या है, आप इस नाश्ते को जब भी आपका मन करे जब भी खा सकते हैं, किसी भी मौसम में खा सकते हैं। मौसम की कोई टेंशन नहीं है कि हमें ये अब खाना है या जब खाना है, जब भी आपका मन करे खा सकते हैं। और मसालों में सिर्फ हम नमक डालेंगे और लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। अगर तीखा कम खाना पसंद करें तो थोड़ी कम मिर्ची डाल लीजिएगा, क्योंकि हरी वाली जो मैंने मिर्ची का यूज़ किया है वो तीखी नहीं है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डाला और नमक डाला है स्वाद अनुसार। अब इनको अच्छे से हम यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके का हमको बैटर चाहिए, थोड़ा सा गाढ़ा है। तो हम क्या करेंगे, इसमें अब एक पैकेट इनो डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक इनो का यूज़ किया है और इसमें ही थोड़ा सा पानी हम डाल लेंगे ताकि अच्छे से फॉर्मेट हो जाए, यानी इनो अच्छे से इसमें मिल जाए और पानी हमें इसमें नहीं डालना है। तो आप देख पा रहे हैं ना कितने अच्छे से झाग बन गए हैं, जल्दी से इसमें मिल जाएगी और जल्दी से हमारा नाश्ता रेडी हो जाएगा। आप इस नाश्ते को अगर गेस्ट भी आ जाए ना तो उन्हें भी बनाकर खिला सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। अपने बच्चों को स्कूल को भी दे सकते हैं टिफ़िन बॉक्स में। अगर पिकनिक पे जाएं या आप लोग कहीं छुट्टी पे जाएं तब भी बनाकर ले जा सकते हैं साथ में। तो चलिए बैटर हो गया है रेडी, अब हम बना लेते हैं इसको। तो मैंने फ्राई पैन ले लिया है इधर, तो आप चाहें तो लोहे के तवे पे भी इसको बना सकते हैं। तो मैंने फ्राई पैन में डाल लिया है ऑयल और गैस को बिल्कुल लो टू मीडियम रखा हुआ है। यहाँ पर मैंने ले ली है सफ़ेद तिल, आप देख पा रहे हैं ना। अगर अवेलेबल ना हो या खाने पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं, बट तिल का जो फ्लेवर है ना, मुंह में जब खाते हैं तो मेल्ट होता है, बड़ा ही अच्छा क्रंची सा फ्लेवर आ जाता है। और थोड़ा सा डाला है मैंने हरा धनिया यहाँ पर। अब बैटर भर के हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चमचा, जितना भी आपका फ्राई पैन बड़ा हो या कढ़ाई तवा जिसमें भी आप बनाना चाहें आप अपने हिसाब से इसको बड़ा छोटा रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आप इतना ही बड़ा बनाएं जैसे आपका बने। तो यह यहाँ पर अब इसको हम एक साइड से ढककर ही पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो देखिए ऊपर से सूख गया है। अब हल्का हल्का ऑयल लगा देंगे। दो से तीन मिनट में ही एक साइड से पक जाता है। जब हम इसे पलटेंगे तो दूसरी साइड हम इसे ढकेंगे नहीं, सिर्फ एक ही साइड ढककर हमें पकाना है। अब ऊपर हल्के हल्के से मैंने दूसरी तरफ भी तिल डाल दी हैं। तो ऐसे चमचे को यानी पौने को घुमाते हुए पलटे को अच्छे से धीरे से इसको हम उठा के ऐसे देख लेंगे और अच्छे से इसको पलट देंगे। ध्यान रखिएगा छींटे ना आ पाएँ आपके ऊपर। आराम से। तो बड़ा ही अच्छा सा कलर आ गया है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। वाकई में आप ट्राई करोगे ना, आपको बहुत ही मन करेगा बार-बार बनाने को।
तो देखिए आई ना क्रंची सी आवाज़, एकदम ऊपर से कुरकुरा और अंदर से इतना सॉफ्ट ना, एकदम मुंह में मेल्ट होने वाला, वाकई में बहुत ही बढ़िया बना। मैंने यहाँ एक मेरा एक छोटा बना और एक थोड़ा बड़ा बना, यानी दो पीस मैंने बनाए। तो चलिए यहाँ पर हो गया है नाश्ता हमारा रेडी। आप देख पा रहे हैं, देख के भी बड़ा ही प्यारा सा लग रहा है और लुक बड़ा अच्छा आया है, कलर भी बड़ा प्यारा आ रहा है इसमें, और धनिया जो दिख रहा है ना वो भी बहुत अच्छा दिख रहा है। तो देखिए लग रहा है ना सुंदर सा। तो चलिए कट कर लेते हैं हम इसको। तो मैं यहाँ पर इसको चार भागों में यानी चार पीसों में कट कर रही हूँ, जैसे कि पिज़्ज़ा वगैरह हम कट करते हैं उसी तरीके से एक प्लेन चाकू ले लिया है। तो यहाँ पर नाश्ता हो गया कंप्लीट रेडी हमारा, लग रहा है ना सुंदर एकदम। तो आप भी बनाइए, अपने बच्चों को खिलाइए, रिश्तेदारों को खिलाइए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आपको क्या पसंद है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। बहुत ही टेस्टी बना है, एकदम मुंह में मेल्ट होने वाला, वाकई में यम्मी बना है। आप भी बनाइएगा, खाइए, एंजॉय कीजिएगा। एक ही पीस बचा है, ये भी अभी गायब होने वाला है।